JKSSB VLW की जो सीरीज हम स्टार्ट कर चुके थे टी ट्वेंटी वाली, उसे ही हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं। हालांकि अगर मैं ठीक रहता तो अभी तक टी ट्वेंटी वाली सीरीज जो है वो आगे बढ़ चुकी होती, लेकिन अब मैं कोशिश करूंगा रेगुलर बेसिस पे आपके लिए वीडियोस आ सकें। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में, अगर ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे, यहाँ पर कहा जा रहा है which of the following countries was the runner up in the ICC under 19 cricket world cup 2022। ICC जो अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ था 2022 वाला, उसमें रनर अप कौन रहा था आपसे ये पूछा है। ये नहीं पूछा कि विनर कौन है, आपसे पूछा गया था कि रनर अप कौन था। और एक बार फिर से जितने भी सारे क्वेश्चन आपके सामने लाए जाएंगे आज, वो एसएससी या JKSSB exam में पूछे गए क्वेश्चन है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा उस पहले आपको बताना चाहूंगा, जो ICC under 19 cricket world cup 2022 का जो एडिशन था वो वाला, ये हुआ कहाँ पे था? वेस्ट इंडीज में मैचेस हुए थे ये वाले। और इसके बाद 2024 में जो होने वाला है वो साउथ अफ्रीका में होने जा रहा है। और अगर हम इस वर्ल्ड कप की बात करेंगे, इंडिया और इंग्लैंड के बीच में फाइनल होता है और इंडिया वहां पर विनर रहा था। इंडिया का ये फिफ्थ टाइटल था अंडर 19 की यहाँ पर बात करी जा रही है, और वेस्ट इंडीज ने होस्ट करा था, इतना आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर आपसे पूछा था रनर, रनर अप कौन सा था, वो England, option number C correct answer हो जाएगा। चलेंगे आगे सेकंड क्वेश्चन की बात करेंगे। आपसे यहाँ पर सेंसस क्वेश्चन पूछा गया था, what is the percentage of persons below the poverty line estimated in rural areas of India. अब देखो यहाँ पर ऐसे पूछ लिया कि ये बिलो पॉवर्टी लाइन बीपीएल वालों के बारे में पूछा हुआ था और रूरल एरियाज मेंशन कर दिया। ये नहीं पूछा कि बीपीएल कितने परसेंट थे, बोलते कि बीपीएल तो बताओ, लेकिन रूरल एरियाज में कितने थे वो आपको बताना था। 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग ही आपसे कह सकते हो पूछा जा रहा है। 25.7% ऑप्शन नंबर ए में आपको देखने को मिल रहा है, ये रूरल इंडिया का डाटा था, तो option number A correct answer हो जाएगा। आपसे अर्बन पूछता तो ऑप्शन नंबर बी में 13.7% दिया हुआ है, ये अर्बन का हो जाएगा। ओवरऑल इंडिया का पूछता बीपीएल वाला तो ऑप्शन नंबर डी 21.9% है, वो करेक्ट हो जाना था। आपसे रूरल पूछा है तो option number A correct answer हो जाएगा। एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। आगे चलते थर्ड क्वेश्चन की बात करेंगे, वो भी आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है। In which year was the Jammu and Kashmir Legislative Council abolished? Jammu Kashmir की जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है ये कब एबॉलिश करी गई थी? चार ईयर मेंशन करेंगे, गेस वर्क भी लगा सकते थे क्योंकि जम्मू कश्मीर में पहले लेजिस्लेटिव असेंबली भी हुआ करती थी, लेजिस्लेटिव काउंसिल भी हुआ करती थी। तो Jammu and Kashmir reorganisation act जिसके बारे में हम पढ़ते हैं, उसके बाद में कहा गया था कि जो एबॉलिश कर दी जाएगी काउंसिल वगैरह, तो 2019 में वो आया था, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे कहा जा रहा है which of the following lakes is correctly paired with the state in which it is located. कौन सी स्टेट और उसमें जो लेक मेंशन करी गई है वो वाला पेयर आपको सही देखने को मिल रहा है, कौन सा पेयर सही आपको वो बताना है। ऑप्शन नंबर ए में है डल लेक हिमाचल प्रदेश, डल लेक तो जम्मू कश्मीर में है, तो ऑप्शन नंबर ए गलत हो गया।
बी में है भीमताल लेक उत्तराखंड, तो ये बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर बी वाला पेयर सही है, वही तो हमको बताना था, तो option number B correct answer हो जाएगा। सी में चिल्का लेक, वो तो उड़ीसा वाले साइड हो जाएगा, लोकताक मणिपुर वाले साइड हो जाएगा, तो एक ही पेयर सही था, वो ऑप्शन नंबर बी वाला था, वही आपको बताना था। इसी के साथ चार क्वेश्चन हमारे जीके जनरल अवेयरनेस वाले कंप्लीट हो चुके हैं। चल लेंगे हम इंग्लिश वाले सेक्शन की तरफ। तो इंग्लिश वाले क्वेश्चन का सेक्शन का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा होगा, बीच में करूंगा तो आप थोड़ा सा इग्नोर करते जाना उसको। Select the most appropriate meaning of the given idiom. यहाँ पे ईडियम आपके सामने <coughs> ईडियम आपके सामने दिया हुआ in seventh heaven. In seventh heaven का जो है सही मतलब क्या होगा, इस ईडियम का मतलब क्या आपसे वो पूछा गया है। Extremely sad, seven day birthday ceremony, पता नहीं क्या क्या लिखा हुआ है, लेकिन इन सेवंथ हेवन का मतलब क्या होता है, बहुत खुश हो जाना। तो एक्सट्रीमली हैप्पी आपको देखने को मिल रहा है ऑप्शन नंबर डी में, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। इंग्लिश वाले सेक्शन का सेकंड क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है, सिनोनिम आपको बताना है। किसका बताना है, ऑब्लिटरेट का आपको सिनोनिम बताना है। ऑब्लिटरेट हम जैसे यूज करते हैं, आपको कोई एविडेंस इसको डिस्ट्रॉय करना है, उसको छिपाना है, छिपाना क्या डिस्ट्रॉय खत्म कर देना है ना, तो उसके लिए ऑब्लिटरेट वर्ड यूज करते हैं। तो डिस्ट्रॉय की तरह यहाँ पे एबॉलिश आपको देखने को मिल रहा है, तो option number D correct answer हो जाएगा। इंग्लिश के दो क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। तीसरा क्वेश्चन नरेशन वाली कैटेगरी से आ रहा है। कहा गया the reporter said we have been following the matter closely for a month. Reporter ने कहा, रिपोर्टर सैड इसको इनडायरेक्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना, तो रिपोर्टर सैड का तो वही रहने वाला है, इन्वर्टेड कॉमर्स को हटा के दैट लगा देंगे, वो सब जगह देखने को मिल रहा है। वी चेंज हो जाएगा दे में, क्योंकि the reporter the reporter said we have been following the matter closely for a month. The reporter said that they had been follow, क्योंकि हैज बीन have been होता है तो उसको हम किसमें कन्वर्ट करते हैं, हैड बीन में। अगर पहले से हैड तो हम कन्वर्ट करते ही नहीं, वो चेंज नहीं होता, लेकिन has been have been had been में कन्वर्ट हो जाता है। तो देखो हैव बीन से हैड बीन सिर्फ आपको एक ही ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, नहीं दो ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर ए में भी है और ऑप्शन नंबर बी में भी है, द रिपोर्टर सैड। लेकिन ऑप्शन नंबर बी में क्या है, ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है the reporter said that we had been, तो उसमें वी को चेंज ही नहीं करा हुआ, जबकि वी को चेंज करना था। तो the reporter said that they had been यहां पर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। नरेशन के बेसिक्स पता है तो आपको समझ आ गया होगा मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा था आपको। इंग्लिश वाले क्वेश्चन का, इंग्लिश वाले सेक्शन का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है, यहाँ पर कहा जा रहा है द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, जिस तरह से मैं आपको समझाना चाहता था वैसे नहीं करवा पा रहा हूँ, लेकिन हाँ इस सीरीज मिस हो रही थी, इसीलिए आज वीडियो के सामने लेकर हम तो कॉपरेट कीजिएगा, क्वेश्चंस का मजा लीजिएगा जो क्वेश्चन आपके सामने आ रहे हैं। The board of directors want the facilities of car and accommodation for itself, कहां पर एरर है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो है वो फैसिलिटीज चाहता है, कार की भी, रहने खाने पीने की फैसिलिटीज वगैरह भी चाहता है, फॉर इटसेल्फ, इटसेल्फ थोड़ी ना, उनके लिए देमसेल्फ आ जाएगा, देमसेल्फ आ जाएगा, तो इटसेल्फ गलत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी गलत हो जाएगा, वही तो आपको बताना था। ये हो गया हमारे पास इंग्लिश के सेक्शन के चार क्वेश्चन कंप्लीट। आगे चलेंगे reasoning वाला सेक्शन हम स्टार्ट करते हैं।
reasoning वाले सेक्शन का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है, आपको पैटर्न पहचान है। तो जिसको भी इस तरह की डिफिकल्टी आती है ऐसे क्वेश्चन करने में, तो reasoning की प्लेलिस्ट बनी है, वहां पर सभी टॉपिक करवाए हुए, वहां पर जाके वीडियोस देख लेना। और अगर अभी तक आपने टेस्ट सीरीज नहीं ज्वाइन करी है तो टेस्ट सीरीज का लिंक आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पे जाके टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लो और फुल कोर्स का भी लिंक आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है आर, फिर डैश है, फिर एस है, उसके बाद आपको तीन डैश आपको देखने को मिल रही है, फिर S G R T, S G R T है, उसके बाद आपको एक डैश है, फिर जी है, फिर डैश है, फिर टी एस और फिर से ब्लैंक देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आपको पैटर्न पहचाना था, यहाँ पे पैटर्न क्या लग जाएगा, तो इसको ब्रेक कर लो। किस हिसाब से ब्रेक कर सकते हो आप, कितने ग्रुप में ब्रेक कर सकते हो, मार्कर पता नहीं कहाँ गायब कर दिया मैंने। तो देखो अगर इसको मैं चार चार के ग्रुप में बांट सकता हूँ ना, ये चार का एक ग्रुप बन जाएगा, एक दो तीन चार का ग्रुप, एक दो तीन चार का ग्रुप, फिर एक दो तीन चार का ग्रुप बन जाएगा। देखो लास्ट में एस जी आ रहा है, लास्ट में जी है, यहाँ पे भी लास्ट में जी लगा सकता हूँ, यहाँ पे भी लास्ट में जी लगा सकता हूँ, तो S G S G S G S G बन रहा है। तो R T S G pattern मेरे पास बन रहा है ना, R T S G pattern मेरे पास बन रहा है। तो मैंने खुद से क्या क्या फिल करा है, सबसे पहले मैंने टी फिल करा था, फिर मैंने जी फिल करा, फिर आर, फिर टी। टी जी आर टी आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन नंबर डी में देखने को मिल रहा है, तो वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, वही आपको बताना था। आगे चलते reasoning वाली कैटेगरी से सेकंड क्वेश्चन आपके सामने जो स्क्रीन में आ रहा है वो भी एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर क्या है, मिरर इमेज की कैटेगरी से क्वेश्चन बना हुआ है। तो देखो यहाँ पर इस तरह से लिखा हुआ आपके सामने, जो बिल्कुल लेफ्ट होता है वो बिल्कुल राइट में चला जाता है, तो बी यहाँ पर बिल्कुल जो इस साइड में है वो यहाँ पर इस तरफ आ जाएगा, है ना, इस तरह से बन जाएगा। तो यहाँ पर आपको ऐसा कहाँ पर देखने को मिल रहा है, ये बी को भी तो लेफ्ट रोटेट करना है, ऑप्शन नंबर बी तो वैसे ही एलिमिनेट हो गया, ऑप्शन नंबर ए तो वैसे ही एलिमिनेट हो गया, क्योंकि जो बी यहाँ पर है वो बिल्कुल वहां पर जाना चाहिए था, और बी को भी लेफ्ट राइट करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। या तो आंसर ऑप्शन नंबर बी में होगा <coughs> या तो ऑप्शन नंबर सी में होगा, तो ऑप्शन नंबर डी में होगा। तो आगे बी, आई और पी को चेक करने की जरूरत नहीं है, हाँ जरूरत है, बी और आई तो सब जगह सेम है, वहां पे चेक करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर मैं पी की बात करूंगा, अगर पी यहाँ पर ऐसे था तो यहाँ पर वो ऐसे आ जाना चाहिए था, और ऐसे आपको या तो ऑप्शन नंबर सी में या तो ऑप्शन नंबर डी में देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से एक बात और क्लियर होगी कि ऑप्शन नंबर ए भी एलिमिनेट हो गया, बी भी एलिमिनेट हो गया, या तो सी आंसर होगा या तो डी आंसर होगा। अब सी और डी में डिफरेंस क्या देखो, यहाँ पे सबसे इधर वी देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे भी सबसे इधर वी देखने को मिलना चाहिए, लेकिन ऑप्शन नंबर डी में डब्ल्यू आ गया, वो गलत हो गया था, तो ऑप्शन नंबर सी हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिसको नहीं पता, मिरर इमेज जिसमें लेफ्ट और राइट का कंसेप्ट लगता है, जो भी चीजें लेफ्ट होती है उन्हें राइट, और जो भी राइट होता है उन्हें लेफ्ट करना होता है।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है, डिक्शनरी बेस्ड क्वेश्चन है। आपको बताना अगर डिक्शनरी के हिसाब से देखा जाए तो पैटर्न कौन सा फॉलो होगा वो आपको बताना है। कई तरह के वर्ड्स आपके सामने दिए गए, लेकिन एक कॉमन आपको देखने को मिल रहा है, जितने भी वर्ड्स हैं सभी के स्टार्टिंग में एम ओ तो आपको देखने को मिल ही रहा है, और option number A M O U से स्टार्ट हो रहा है, बाकी एम ओ टी से स्टार्ट हो रहे हैं। और यू आता है ट्वेंटी वन नंबर पे, टी आता है ट्वेंटी नंबर पे। इसका मतलब पहले जो वर्ड आएगा वो ये वाला ही आएगा, टी वाला ही आएगा, तो ऑप्शन नंबर ए से तो स्टार्ट होने नहीं वाला, इतना क्लियर हो गया। अब हम आगे चलते हैं, एम ओ टी तो तीनों जगह कॉमन देखने को मिल रहा है। हमने फोकस किस पे करना है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ में। एम ओ टी सब जगह कॉमन देखने को मिल रहा है, लेकिन सेकंड वाले में हमें क्या है, एच पहले देखने को मिल रहा है, एम ओ टी को इग्नोर कर दो। थर्ड वाले में हमें पहले ई देखने को मिल रहा है, फोर्थ वाले में एच देखने को मिल रहा है और फिफ्थ वाले में आई देखने को मिल रहा है। अब एबीसी में सबसे पहले क्या आता है, एच तो एट नंबर पे आता है, आई नाइन्थ नंबर पे, ई फिफ्थ नंबर पे आता है ना। ये first, second, third, fourth, fifth, इसका मतलब हमारा जो ऑप्शन है सबसे पहले ये तो थर्ड नंबर वाला आपको वर्ड देखने को मिल रहा है, यहाँ से स्टार्ट होना चाहिए। तो एक ही ऑप्शन ऐसा जो थ्री से स्टार्ट हो रहा है तो वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं आपको समझ आ रहा होगा जो मैं बताने का ट्राई करूँ, नहीं समझ आ रहा एक बार reasoning की प्लेलिस्ट जाके जरूर देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने जो स्क्रीन में आ रहा है, यहां पर क्या है, ये कुछ नंबर एनालॉजी से आपसे पूछा गया, आपको वो कंसेप्ट देखना और इसका आंसर बताना, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। <coughs> सॉरी, देखो यहां पर क्या है, 273 का रिलेशनशिप 21 के साथ है, वो कैसे हो सकता है खुद ही पहचान लो। 273 का रिलेशनशिप 21 के साथ है, अगर मैं डिवाइड करना स्टार्ट कर तो 21 को 1 से 21, तो ये 63 3 है ना, यानी कि 273 को 13 से डिवाइड करना करा जा रहा है। इसको मैं वेरीफाई करने के लिए 364 और 28 का पेयर भी उठा लेता हूँ। 28 को 1 से 28 तो कितना चल जाएगा, 84 बन जाएगा। तो बिल्कुल हमारे पास ये 13 वाला पेयर बन रहा है, मतलब जो भी पहला नंबर है 13 से डिवाइड करना पड़ रहा है। वैसे यहाँ पे 221 था, इसको अगर मैं 13 से डिवाइड कर लेता हूँ, 13 और 13 91, तो 7 17 हमारे पास आंसर आ जाएगा। करके देख लो, जो मैं बता रहा हूँ पैटर्न आपको समझ आया होगा। हर जगह 13 से डिवाइड किया जा रहा है, मतलब दो सौ टू सेवेंटी थ्री को थर्टीन से डिवाइड करो, इसको थर्टीन से डिवाइड करो, इसको भी थर्टीन से डिवाइड करना था। ये पैटर्न हमारे पास यहाँ पे चल रहा था। तो reasoning के भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो कवर हो गए हैं। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ रहा होगा, नहीं समझ आ रहा होगा क्वेश्चंस पर फोकस कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में एक दूसरे की हेल्प कीजिएगा अगर किसी को भी किसी तरह की प्रॉब्लम आ रही है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। मैथमेटिक्स का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है। यहाँ पर कहा गया नंबर ऑफ यूनिट्स मैन्युफैक्चर्ड, जो भी यूनिट्स मैन्युफैक्चर करे गए हैं उनको एम से डिनोट करा गया है, और जो भी यूनिट सोल्ड करे गए बेचे उन्हें एस से डिनोट करा गया है। और जो नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड है वो हंड्रेड में ब्रैकेट में लिखा हुआ है इन हंड्रेड।
बाय कंपनी, और कंपनी वो कौन से साल में मैन्युफैक्चर कर रही है, बेच रही है, वो सब कुछ क्लियरली मेंशन करा गया। क्वेश्चन में पूछा गया what is the average number of unit sold by the company per year, कितना कंपनी जो है वो सोल्ड कर रही है पर ईयर, आपको वो बताना है, एवरेज निकालना है। एवरेज का फॉर्मूला क्या था, sum of observation divide by number of observation. तो यूनिट सोल्ड कितने के जा रहा है आपसे वो पूछा जा रहा है, तो सम ऑफ ऑब्जर्वेशन कर लेते हैं। सबसे पहले 1.7 है, तो उसमें 1.7 का मतलब क्या हो जाएगा 170, क्योंकि उसने क्या कहा था ये सब कुछ हंड्रेड्स में है, है ना, लिखा होता है यूनिट सोल्ड इन 100, तो 1.7 का मतलब 170 हो जाएगा, 1.5 का मतलब 150 हो जाएगा, 1.0 का मतलब 100 हो जाएगा, 1.4 का मतलब 140 हो जाएगा, और 2.1 का मतलब क्या हो जाएगा 210 हो जाएगा। इन सभी को मैं <coughs> ऐड करूंगा, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन आ जाएगा 200, 300, 400, 500, 600, 670, तो 720, 760, 770, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन 770। तो कितने टर्म में टोटल 1 2 3 4 5 है ना, 5 साल आपको देखने को मिल रहे हैं, तो डिवाइडेड बाय 5 कर लो, ये तो करना था। तो 5 वन फाइव, ट्वेंटी सेवन, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर, क्या मैं कोई मिस्टेक वगैरह कर रहा हूँ क्या? 154 आंसर, हाँ बिल्कुल है ऑप्शन नंबर सी में, तो वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर होगा। ये क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, जितने भी क्वेश्चन अभी तक डिस्कस करें सभी कंपिटिटिव एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, लेटेस्ट पूछे गए क्वेश्चन है, इसीलिए आपसे मैं डिस्कस भी कर रहा हूँ। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है, यहाँ पर कहा गया एक ट्राइंगल एबीसी है, उसमें 2 टाइम्स एंगल ए जो है वो 3 टाइम्स एंगल बी के बराबर है, और ये अगर हम बात करेंगे 6 टाइम्स एंगल सी के बराबर है। तो बताओ इन तीनों में से ए बी और सी बी से सबसे बड़ा एंगल कौन सा जगह आपको वो बताना है। एक तो आप एलसीएम वाले तरीके से करते हो, है ना, अगर शॉर्ट आउट करते हो तो जो बिल्कुल बेसिक तरीका, अगर मैं बिल्कुल बेसिक मेथड से करके चलो हम ऐसे करते हैं, इनको किसी भी एक टर्म में लेकर आओ। जैसे मैं इनको एक ही टर्म में लेकर आऊंगा तो angle two A angle three B के बराबर है, तो एंगल बी किसके बराबर हो जाएगा, ये two upon three angle A के बराबर हो जाएगा। इन दोनों को इक्वेट कर रहा हूँ। वैसे मैं सी और ए को भी इक्वेट करूंगा तो एंगल सी किसके बराबर हो जाएगा, two by six of angle A के बराबर, तो ये वन बाई थ्री हो जाएगा हमारे पास, है ना। तो मैंने सभी एंगल ए की टर्म में लेकर आ गया हूँ, बिल्कुल बेसिक मेथड से करा रहा हूँ, आप ऐसे कर सकते हो। तो आपको पता है ट्राइंगल में angle of A plus angle B plus angle C 180 degree के बराबर होता है, तो वही मैं करूंगा, एंगल ए को वैसे ही रहने दो, एंगल बी की जगह two upon three angle A कर लो और एंगल सी की जगह one upon three angle A कर लो, ये 180 के बराबर हो जाएगा। Two by three of angle A plus one by three of angle A, है ना, तो 2 और 1 3, angle A plus three upon three angle A equals to one eighty, ये तो कट जाएगा, तो two times angle A equals to one eighty, तो एंगल ए मेरे पास 90 डिग्री आ जाएगा। अब एंगल ए 90 डिग्री आ गया, उसको कहीं पे भी सब्स्टिट्यूट करो, बाकी एंगल भी मेरे पास आ ही जाएंगे। जैसे मैं अगर मैं यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर लूँ, एक ही जगह नब्बे डाल दूंगा यहाँ पर, तो थर्टी आ जाएगा। तो एंगल बी मेरे पास कितना हो जाएगा, सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। एक नब्बे डिग्री, एक साठ डिग्री, एक सौ पचास और तीस, तीस डिग्री होगा। सबसे बड़ा एंगल कौन सा, नब्बे डिग्री वाला एंगल है, तो वो मेरे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो नाइन्टी डिग्री आपको देखने को मिल रहा है। बेसिक क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ था। आगे चले गए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने एग्जाम में पाई चार्ट वाली कैटेगरी से आया हुआ। यहाँ पर कहा गया है percentage distribution of Anil's expenditure. Anil का जो खर्चा है वो सारा आपको इस पाई चार्ट की हेल्प से बताया गया है। तो आपको बताना है what is the corresponding central angle for Anil, कितना खर्च कर रहा है पावर और फ्यूल पर, आपको वो बताना है। देखो पूरे सर्कल की बात करेंगे तो तीन सौ साठ डिग्री है, है ना। तीन सौ साठ डिग्री को अपने कितने परसेंट में कन्वर्ट किया हुआ है, सभी चालीस पच्चीस पंद्रह सब कुछ मिला दो तो पूरे हंड्रेड परसेंट का डिस्ट्रीब्यूशन आपने किया हुआ है। हंड्रेड परसेंट किसमें किया हुआ है, पूरे तीन सौ साठ डिग्री में करा हुआ है, है ना, आपसे ये है। तो अगर मैं बोलूं एक परसेंट किसके बराबर हो जाएगा, तो वो थ्री सिक्सटी अपॉन हंड्रेड के बराबर हो जाएगा, ऐसे ही हो जाएगा। तो पावर और फ्यूल पे वो पंद्रह परसेंट खर्च कर रहा है, आपको डायग्राम में देखने को भी मिल रहा है। तो पंद्रह परसेंट किसके बराबर हो जाएगा, तीन सौ साठ अपॉन सौ मल्टीप्लाइड बाय पंद्रह, ये हो जाएगा। फाइव थ्री फिफ्टीन, ये ट्वेंटी से कर लो, ये एटीन से कर लो और एटीन को थ्री से करो, फिफ्टी फोर आंसर आ जाएगा। यानी कि फिफ्टी फोर डिग्री जो है हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया। ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं। मैथमेटिक्स का लास्ट क्वेश्चन हम कवर करने वाले हैं जो कि एग्जाम में आया हुआ है। यहाँ पर आपको कहा गया है रीना, वीना और विमल की बात करेंगे। ये किसी काम को करने में चार घंटे, आठ घंटे और बारह घंटे का टाइम लगाते हैं, तो कितने टाइम में वो सारा काम खत्म कर लेंगे। और बाकी प्लेलिस्ट बन गया JKSSB exam question के नाम से, जहां पर इससे पहले के वीडियोज हैं और जो जेकेएसएसबी के हम स्पेशल जीए वाली सीरीज हमने स्टार्ट करी थी, बीस टॉपिक बीस क्वेश्चन, वो वाली वीडियोस भी उसी प्लेलिस्ट में देखने को मिलेंगे, जाके देख सकते हो। रीना, वीना और विमल जो है किसी काम को देखो, पहले रीना जो है वो रीना काम को करने में चार घंटे लगाती है, फिर उसके बाद वीना जो है वो काम को करने में आठ घंटे लगा रही है और विमल जो है वो काम को करने में बारह घंटे लगा रही है, ये लगा रहा है, लगा रहा है, जो भी है। तो मिलके काम करेंगे तो कितने जल्दी काम करेंगे, क्या बताया तरीका आपको पहले, टोटल वर्क कैसे निकालते हैं, इनका एलसीएम निकालना होता है, चार आठ और बारह का एलसीएम कितना हो जाएगा, चौबीस हमारे पास हो जाएगा, ये टोटल वर्क हो जाएगा। उसके बाद पर यूनिट कितना कैसे निकालते हैं, एलसीएम से डिवाइड कर लो, ट्वेंटी फोर डिवाइड बाय फोर कितना हो जाएगा, सिक्स, ये सिक्स आवर सिक्स यूनिट पर आवर काम कर रहा होगा, ये चौबीस डिवाइड बाय आठ, तीन यूनिट पर आवर काम कर रहा होगा, चौबीस डिवाइड बाय बारह, दो यूनिट पर आवर काम कर रहा होगा, ये बताया। और तीनों मिलकर काम करेंगे तो कितना करेंगे, छह तीन नौ दो ग्यारह, ग्यारह यूनिट पर आवर मिलकर काम करेंगे अगर तीनों मिलकर काम करेंगे। तो कहा है कि कितने टाइम में वो काम फिनिश करेंगे, उसके लिए आप क्या करते हैं, ये डिवाइड बाई ये चौबीस डिवाइड बाई इलेवन, तो हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन चौबीस बाई इलेवन तो है नहीं, लेकिन आपको ये देखने को मिला टू टू बाई इलेवन, तो इसका मतलब भी वही हुआ, इलेवन को टू से twenty two plus two twenty four, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। कंसेप्ट समझ आ रहा है ना, ये बेसिक आपको करवाया हुआ है, आपको नहीं भी पता होगा तो आप इसको सिंपल तरीके से भी करोगे तो आराम से कर सकते हो। जिनको सोल्यूशन चाहिए मैं उनके लिए इस तरह से करवा रहा हूँ आपको, ठीक है। कंप्यूटर सेक्शन स्टार्ट करते हैं, इंपॉर्टेंट चार क्वेश्चन कवर करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है, control unit and arithmetic logic unit of a computer together known as, JKPSI में पूछा गया था 2022 में। ये जो कंट्रोल यूनिट और अर्थमेटिक लॉजिक एएलयू वगैरह मिलकर क्या बनाते हैं, सीपीयू। आप पढ़ते तो इनपुट आउटपुट भी जो प्रोसेसिंग वगैरह होती है तो सीपीयू में आ जाएगा सब कुछ। Option number B correct answer हो जाएगा। Internet works by using a protocol called, बिल्कुल बेसिक जब आप इंटरनेट के बारे में पढ़ते हो उसमें फिर बाकी कैटेगरीज पढ़ते हो तो इंटरनेट के बारे में ये पढ़ते हो ना कैसे कनेक्ट करता है, टीसीपी आईपी यूज करके, तो ऑप्शन नंबर बी आपको देखने को मिल रहा है। फिर आपको कहा गया identify the correct email address, correct email address का फॉर्मेट कौन सा आपको वो बताना है। सभी जेकेपी से 2022 में पूछे गए क्वेश्चन है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू ये तो फॉर्मेट रहा नहीं ईमेल वाला, तो एच टी पी पी एस वाला भी रहा नहीं, तो ये आपको देखने को मिल रहा है my book one two at the rate of books dot com, ये करेक्ट फॉर्मेट आपको देखने को मिल रहा है ईमेल का, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ लास्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, एस एम टी पी की फुल फॉर्म क्या है, आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपने मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। तो इसी के साथ आज की इस वीडियो को एंड करेंगे। जल्दी में वीडियो बनाई है तो उसके लिए सॉरी बोलना चाहूँगा, बट वीडियो को शेयर करना फिर भी। Thank you.